हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं social and preventive pharmacy के फ़र्स्ट यूनिट के सेकेंड टॉपिक के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले, ताकि हर टॉपिक में आपके साथ शेयर डिस्कस करूँ वो आप तक पहुँच सके और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। सेकेंड टॉपिक, फ़र्स्ट यूनिट का जो सेकेंड टॉपिक है social and preventive pharmacy में, वो है social and health education. यानी social हमारा सामाजिक में हेल्थ एजुकेशन का क्या इम्पोर्टेंस है, ये क्या रोल प्ले करती है, इन सारी चीज़ों को हमें देखना है इस टॉपिक में। तो इसका फ़र्स्ट पॉइंट है food in relation to nutrients and health. हमारा फ़ूड का क्या रिलेशन है न्यूट्रिशन से और हेल्थ से। उसके बाद बैलेंस डाइट क्या होती है, इसके इम्पोर्टेंस को देखना है। न्यूट्रिशन डिफिशियंसी और इसके वजह से होने वाले कुछ डिजीज और न्यूट्रिएंट्स, कौन कौन सा न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा यूजफुल है हमारे हेल्थ के लिए, उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। उसके बाद है विटामिन डिफिशियंसी, नेक्स्ट है माल न्यूट्रिशन एंड इट्स प्रिवेंशन। तो ये टोटल सेकेंड यूनिट का टॉपिक है, तो इसको मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। Social and health education की बात करें तो फ्रेंड्स हम सभी जानते हैं कि एजुकेशन या फिर किसी बहुत वाइटल रोल प्ले करती है, चाहे वो इंडिविजुअल हो या फैमिली के लिए हो या फिर social के लिए हो या कम्युनिटी के लिए या कंट्री के लिए, वो सारे चीज़ों में क्या करती है, बहुत ही वाइटल रोल प्ले करती है, बहुत ही खास ज़रूरत होती है। और ये एजुकेशन हमें कहाँ से मिलेगी, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से मिलेगी, यूनिवर्सिटी से या फिर कॉलेजेस से हमें ये एजुकेशन मिलती है। और एजुकेशन की फर्स्ट पार्ट की बात करें तो एजुकेशन हमारी फैमिली से ही मिलना स्टार्ट होती है। उसके बाद ये क्या करती है, एक बहुत ही सोसाइटी के लिए डिफरेंट एस्पेक्ट पे ये काम करती है, जैसे कि पीपल को इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होती है, पॉलिटिक्स पे, इकोनॉमिक्स पे एंड सेवरल अदर फील्ड्स पे ये एजुकेशन बहुत भी डेवलप करती है, वाइटल रोल प्ले करती है। और हम इस टॉपिक में देखने वाले हैं health education in relation to society. तो उससे पहले जान लेते हैं कि सोसाइटी होती क्या है। तो सोसाइटी एक ग्रुप और कम्युनिटी ऑफ पीपुल है, ठीक ना, bound together by same tradition, institution और नेशनलिटी। मतलब एक group of community, group of people होती है जिसका ट्रेडिशन क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, इंस्टीट्यूशन सेम होना चाहिए, नेशनलिटी सेम होना चाहिए, सेम रिलीजियंस होना चाहिए। तो वो सारे किस में आती है, वो सोसाइटी कहलाती है। सोसाइटी के बाद आती है कॉन्सेंस। इसमें क्या होती है, general agreement among all member of particular society. किसी पार्टिकुलर खास सोसाइटी का जो एक जनरल एग्रीमेंट होता है सारे मेंबर्स का, तो उसे हम बोलेंगे कॉन्सेंस, ठीक ना। उसके बाद कल्चर आती है, उसके बाद कॉन्फिसिट। तो ये हो गई social सोसाइटी के पार्ट। अब बात करेंगे हेल्थ एजुकेशन की। तो हेल्थ एजुकेशन जो है for promotion of health related activity. Education, अगर आप किसी को हेल्थ का एजुकेशन देते हो तो वो क्या होता है, हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटी को बढ़ाता है। इकोनॉमिकल एजुकेशन दोगे तो वो इकोनॉमिक्स को बढ़ाएगा। इसी तरह मैकेनिकल एजुकेशन दोगे तो वो मैकेनिकल, एग्रीकल्चर एजुकेशन दोगे तो एग्रीकल्चर फील्ड में डेवलप करेगा। तो ये सिंपल सा बात है। हेल्थ एजुकेशन क्या करेगी, हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटी को ही पढ़ाती है। हेल्थ एजुकेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होती है, बेसिक पार्ट होता है हमारे लाइफ का, ह्यूमन बींग्स का। There is activity done in, पहले तो फैमिली से स्टार्ट होती है, उसके बाद स्कूल पे जाती है, वर्कर्स एंड कम्युनिटी में ये एक्टिविटी क्या करती है, की जाती है। उसके बाद these activity are done in school, workers and communities. Health education change the attitude of in positive way. जब किसी पर्सन को आप एजुकेट करोगे तो उसका एटीट्यूड खुद ब खुद ही चेंज हो जाएगा, चाहे वो हेल्थ के लिए हो या फिर किसी अदर फील्ड के लिए। तो वो पॉजिटिव वे में चेंज होती है और उसको प्रमोट कर देती है and makes people aware about health related issue. ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद हेल्थ एजुकेशन जो होती है वो होती है फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ जिसे या फिर इमोशनल हेल्थ भी कहते हैं, और social हेल्थ। कोई बंदा फिजिकली फिट है तो वो मेंटली डिफेक्टेड हो सकता है, मेंटली फिट है तो फिजिकली डिफेक्टेड हो सकता है। अगर फिजिकली और मेंटली दोनों फिट है तो वो social हेल्थ सोशली डिफेक्टेड हो हो सकता है, मतलब उसका सामाजिक बिहेवियर सही नहीं होगा। तो इस कंडीशन में क्या चाहिए एक society, well health educated society के लिए किसी भी पर्सन को, किसी भी इंडिविजुअल को, कम्युनिटी को, फैमिली को, ये तीनों हेल्थ डेवलप होना ज़रूरी है, चाहे वो फिजिकल हो, मेंटल हो या फिर social हेल्थ हो। अब इसके प्रिंसिपल क्या है, हेल्थ एजुकेशन को हम कैसे डेवलप करें? तो सबसे पहले हमें मोटिवेट करना होता है, उसकी खासियत को हमें बताना होता है कि ये ये चीज़ें इसके अंदर खूबियाँ हैं, तो उसे मोटिवेशन कहते हैं। उसके बाद हमें लर्निंग बाय डूइंग, हमें काम करा करा कर सीखना होता है या फिर सीख सीख कर काम करना होता है। उसके बाद इंटरेस्ट जगाना होता है उस हेल्थ को लेकर, एजुकेशन को लेकर। तो ये सारे इसके प्रिंसिपल है। उसके बाद वो पर्सन को क्या करेंगे, हम पार्टिसिपेट कराएंगे एक्टिविटी में, social related activity, health related activity, बहुत सारे छोटे मोटे एक्टिविटी में पार्टिसिपेशन कराओ। जब उसका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा तो उसके बाद जब भी वो पार्टिसिपेशन करने लगेगा तो वो पार्टिसिपेट करते करते क्या करेगा, कम्युनिटी को डेवलप करेगा और वो कम्युनिटी लीडर्स को भी इम्प्रूव करेगा। उसके बाद गुड हेल्थ रिलेशन, ये सारी एक्टिविटी होने के बाद क्या होगा, पर्सन में एक गुड हेल्थ रिलेशन आ जाएगा और उसका फीडबैक। ये सारे इसके प्रिंसिपल हैं। इम्पोर्टेंस ऑफ हेल्थ, अब स्वास्थ्य की क्या एजुकेशन, जो स्वास्थ्य एजुकेशन है उसकी क्या क्या इम्पोर्टेंस हो सकती है, तो ये कॉमन सी बात है। जब भी हेल्थ एजुकेशन इंक्रीज होगा तो quality of life of all individual खुद ब खुद इम्प्रूव हो जाएगी। अगर कोई पर्सन फिजिकली, मेंटली या फिर आप सोशली क्या होगा, हेल्दी होगा, तो उसका जीवन जीने का जो स्तर होता है, जो नज़रिया होता है, वो क्या होता है, चेंज हो जाता है, क्वालिटी उसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। Decrease the premature death, premature death decrease हो जाएगी, बहुत सारे वजह से होती है, जैसे कि अवेयरनेस का कम होना या फिर और सारे रीजन से। Physical development in essential of for mental development होता है उसका। रिड्यूस मोर्टेलिटी रेट कम जाता है, मतलब किसी सोसाइटी का अगर एजुकेशन, हेल्थ एजुकेशन अच्छा है, वहाँ का क्वालिटी अच्छा है, तो लोग वहाँ से कहीं जाएंगे क्यों, जाने का उनको कोई ज़रूरत ही नहीं है, तो मोर्टेलिटी रेट कम जाती है। Brings positive attitude, attitude positive बढ़ जाएगा, बिहेवियर उसका पर्सन का हेल्थ को लेकर काफ़ी चेंजिंग होंगी, इम्प्रूव हो जाएगी। Guide the people regarding proper use of health service, और वो हेल्थ जो सर्विस होती है हेल्थ से रिलेटेड, उसमें वो काफ़ी ज़्यादा गाइड करेंगे और उसको प्रॉपर यूज कर पाएंगे। जो गवर्नमेंट की तरफ से स्कीम चलती है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो, स्टेट लेवल पे हो, सेंट्रल लेवल पे, तो उसमें उसका इम्प्रूवमेंट मिलेगा। उसके बाद है food in relation to nutrition and health. Food का न्यूट्रिशन से क्या रिलेशन है, न्यूट्रिशन हमारे लिए क्यों ज़रूरी है और ये हमारे हेल्थ पे किस तरीके से अफेक्ट डालती है, तो इसमें ये सारी चीज़ें हमें पढ़ना है। तो बात करें न्यूट्रिशन की, तो न्यूट्रिशन एक साइंस का ऐसा फील्ड है जो कि एसोसिएट है न्यूट्रिएंट से, ठीक ना। न्यूट्रिशन जब न्यूट्रिएंट होगा, न्यूट्रिशन और growth of and development, regulation and repair of body, ये न्यूट्रिशन साइंस के अंदर हमें पढ़ना होता है न्यूट्रिएंट्स के बारे में, किस किस चीज़ से न्यूट्रिशन मिल रही है, न्यूट्रिशन कैसे मिल रही है, उसके प्रोसेस, न्यूट्रिशन से क्या क्या ग्रोथ हो रही है, क्या डेवलपमेंट होगा, उसको रेगुलेट कैसे करें, कम ज़्यादा कैसे मैनेज करें और न्यूट्रिश न्यूट्रिएंट हमारे बॉडी पार्ट को कैसे रिपेयर करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें पढ़ना होता है न्यूट्रिशन साइंस में। न्यूट्रिशन को और दूसरी तरह से भी डिफाइन किया गया है as the process by which animal और plant take in a and utilize food substance. इसमें कोई एनिमल हो या फिर प्लांट हो, क्या करता है, फूड सब्सटेंस को लेता है, उसको यूटिलाइज करता है, यूज करता है, उसे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स उससे निकलती है। जैसे कि इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो प्रोटीन, जो कि मसल बिल्डिंग, मसल रिपेयर के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। Carbohydrate instant form of energy होती है। फैट्स जो कि हमारे प्रोटीन सिंथेसिस और प्रोटीन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विटामिन्स, मिनरल्स एंड इलेक्ट्रोलाइट, ये सारी चीज़ें इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स के अंदर आती हैं। न्यूट्रिएंट्स को दो भागों में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट भाग है इसका माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और सेकेंड भाग है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इसमें विटामिन्स और मिनरल्स आती है और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में आती है large quantity to supply energy and calories, जो कि हमारे बॉडी को लार्ज क्वांटिटी में एनर्जी और कैलोरी सप्लाई कर सके, जैसे कि फैट हो गई, कार्बोहाइड्रेट हो गई, ये सारी चीज़ें आती है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में। अब food in relation to nutrients की में देखें तो इसके कुछ अलग बहुत सारे पार्ट है, जैसे कि हेल्थ डाइट एंड न्यूट्रिशन का क्या रिलेशन है, हेल्थ डाइट और मेंटल हेल्थ में का क्या रिलेशन है, किस तरीके से हेल्दी डाइट इफेक्ट करती है हमारे न्यूट्रिशन को, हमारे मेंटल हेल्थ को, हेल्दी डाइट किस तरीके से कैंसर में यूजफुल है, हेल्दी डाइट किस तरीके से स्केलेटल मसल्स डिजीज़ में यूज की जाती है, हेल्थ डाइट किस तरीके से एप्लीकेबल होती है क्रोनिक डिजीज़ में, हेल्दी डाइट किस तरीके से डेंटल डिजीज़ में यूज होती है। तो ये सारे हो गए इसके पार्ट, यानी एप्लीकेशन ऑफ हेल्दी डाइट। बात करें हम हेल्दी डाइट की, जो कि फर्स्ट टॉपिक था हमारा, एंड न्यूट्रिशन की, तो एक बैलेंस डाइट होती है जो कि प्रमोट करती है न्यूट्रिशनल हेल्थ को, उसे बढ़ावा देती है बैलेंस डाइट। ऐसा नहीं कि हम कभी कम खा रहे हैं या फिर कभी ज़्यादा खा रहे हैं तो उससे हमारा डाइटिंग क्या होगी, हम तो सोचेंगे कि आज कम खाएं कल ज़्यादा खा लेंगे तो उससे मेंटेन हो जाएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एक बैलेंस वे में, एक रेगुलर वे में डाइट ही प्रमोट करती है हमारे न्यूट्रिशनल हेल्थ को। उसी तरीके से इसका सेकेंड पॉइंट है healthy diet and exercise reduce stress. अगर आप हेल्दी डाइट लेते हो, एक्सरसाइज करते हो, तो वो आपकी स्ट्रेस को भी रिड्यूस करता है। डोंट स्किप ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट हमें कभी स्किप नहीं करना चाहिए। आप भले ही डिनर टाइम टू टाइम ना कर पाए, लेकिन ब्रेकफास्ट एकदम टाइम टू टाइम करना ज़रूरी ही होता है। कीप योरसेल्फ हाइड्रेटेड, अपने आप को क्या करना होता है, वाटर जो कि हमारे बॉडी में सेवन मोर देन सेवेंटी परसेंट होती है, तो ये हमारे एक बहुत ही ज़्यादा यूजफुल पार्ट है बॉडी के लिए हाइड्रेट होना। तो हमें क्या करना चाहिए, एक सफिशिएंट क्वांटिटी में वाटर इनटेक करना चाहिए। उसके बाद है healthy diet in mental health, किस तरीके से हेल्दी डाइट इफेक्ट करती है हमारे मेंटल हेल्थ की। बात करें तो way to protect your mental health, healthy diet, ठीक ना। Take time for yourself, आप खुद के लिए टाइम निकालना मेंटल हेल्थ में सबसे बड़ी खास चीज़ होती है खुद के लिए टाइम निकालना, एडिक्वेट रेस्ट और स्लीप लेना, और manage stress diligently, eat healthy, exercise adequately, think positively, try new things. ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती है हेल्दी डाइट को, जो कि अफेक्ट करती है हमारे मेंटल हेल्थ को। नेक्स्ट है हेल्दी डाइट किस तरीके से कैंसर में यूज एप्लीकेबल है, यूजफुल है। तो जो high amount of saturated fat होती है हमारे, फैट दो तरीके से होती है, सेचुरेटेड और अनसेचुरेटेड। तो जो सेचुरेटेड फैट है वो क्या करती है, डाइट के थ्रू कॉज करती है कोलोन एंड प्रोस्टेटिक कैंसर। क्या होती है, उस पर जाके ये डिपॉजिट हो जाएगी सेचुरेटेड फैट, जिसके वजह से कोलोन जो कि इंटेस्टाइन का सब पार्ट है और प्रोस्टेटिक कैंसर कॉज करती है।
High fat intake may cause breast and rectum cancer. उसी तरह all type of cancer related to dietary component. और हम कोई ऐसा कंपोनेंट ले रहे हैं जिसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट काफ़ी ज़्यादा है तो वो भी कैंसर कॉज करेगी। हाई सेचुरेटेड फैट फैट वाला डाइट ले रहे हैं तो वो भी कैंसर कॉज करेगी ही करेगी। उसी तरह इसका है way to protect from cancer. Cancer से किस तरीके से प्रोटेक्ट करना चाहिए तो हमें हेल्दी फ़ूड लेना चाहिए, जिसमें फैट कम हो, विटामिन सब चीज़ क्या हो, एक एडिक्वेट लेवल पे हो, एक रिक्वायर लेवल पे हो। Diet essential for function of body, जो कि हमारे बॉडी के फ़ंक्शन के लिए ज़रूरी हो, उसकी कमी ना हो। Having proper amount of diet in essential and improve diet में cause healthy related issue cause करती है। जैसे कुछ कैंसर की बात करें तो कैंसर के विटामिन जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है, हमें एंटीऑक्सीडेंट लेना चाहिए जिस डाइट में क्या हो एंटीऑक्सीडेंट हो, ये सेल को रिपेयर करती है, सेल ग्रोथ पे रेगुलेशन डालती है और सेल ग्रोथ को इम्प्रूव करने की काम करती है एंटीऑक्सीडेंट। उसके बाद होती है विटामिन लाइक कैरोटीन जिसमें पाया गया हो, विटामिन सी हो, विटामिन ई हो, रेशनल which are potential anti carcinogenic agent होती है जो कि हमारे डाइट में मेंटेन हो तो उस तरीके से ये कैंसर से लड़ने में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है और उसके ट्रीटमेंट में भी काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है। बैलेंस डाइट इसका नेक्स्ट टॉपिक है। बैलेंस डाइट बैलेंस डाइट की बात करें तो बैलेंस डाइट को डिफाइन किया गया है diet which contain sufficient quantity of all nutrients, जिसमें मतलब एक सफिशियंट क्वांटिटी, एक प्रॉपर क्वांटिटी होना चाहिए न्यूट्रिएंट्स की जो कि हमारे बॉडी का पर डे के अकॉर्डिंग ज़रूरी होती है। Balance diet include some important nutrients. Balance diet में कुछ इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होनी चाहिए, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स, ये सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए होता है तभी जाके वो डाइट प्रॉपर बैलेंस होती है और वो हमारे हेल्थ के लिए अच्छी होती है। वो जेंडर टू जेंडर और एज टू एज वेरी करता है, ठीक है ना। ऐसा नहीं हो कि बच्चों को ज़्यादा प्रोटीन दे रहे हैं, ज़्यादा मिनरल्स दे रहे हैं तो वो भी उसको नुकसान करेगा। नेक्स्ट है कंपोनेंट की बात करें तो उसका बैलेंस डाइट का जो कंपोनेंट है वो है carbohydrate, protein, vitamin, mineral and fat. ये सारे इसके कंपोनेंट है बैलेंस डाइट के जो कि हमारे फूड में होनी चाहिए तभी जाके वो बैलेंस डाइट कहलाती है। इंपोर्टेंस की बात करें तो इंपोर्टेंस इस काफ़ी ज़्यादा है हेल्दी फूड की तरह बैलेंस डाइट का भी। ये क्या करती है, हमारे फ्रूट्स, लीफी फ्रूट्स लेना चाहिए, वेजिटेबल, ठीक नहीं, ये हमारे वर्क एबिलिटी को बढ़ाती है और ग्रोथ, बॉडी के ग्रोथ में हेल्प करती है। उसी तरह इन्हांस कर देती है हमारी इम्यूनिटी को। जब हम लीफी वेजिटेबल या फिर ताज़ा फल फ्रूट्स लेते हैं तो एबिलिटी बढ़ाती है हमारे इम्यून सिस्टम को। जब भी इम्प्रूव करेगी तो हमारे क्या होगी, अगेंस्ट फाइटिंग अगेंस्ट डिजीज बढ़ जाती है। और diet leads good mental health और फिजिकल हेल्थ में भी। न्यूट्रिशन डिफिशियंसी, हमने पीछे देखा कि न्यूट्रिशन क्या क्या होती है, अब देखना है इसकी डिफिशियंसी से क्या होती है। तो बात करें न्यूट्रिशन डिफिशियंसी की तो ये रिड्यूस कर देती है न्यूट्रिशनल इंटेक, हमारे न्यूट्रिशन लेने की प्रोसेस को कम करती है, लेट वेरियस, जिसकी वजह से क्या होती है, बहुत सारे डिजीज हो जाएगी। न्यूट्रिशन डिफिशियंसी इंपॉर्टेंट होती है ओवरऑल हेल्थ, चाहे वो न्यूबॉर्न हो, इन्फेंट्स हो, या फिर एल्डर हो, या फिर ओल्ड हो, या फिर जेंडर के अकॉर्डिंग भी ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है सबके लिए। बिकॉज ये हमारे ग्रोथ डेवलपमेंट को इनहिबिट करती है, उसे बढ़ाती है, उस पर मेंटेन करती है, कंट्रोल करती है, ठीक ना। और अगर न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर फूड में नहीं हो तो हमारे ग्रोथ डेवलपमेंट इनहिबिट हो जाती है लैक ऑफ एसेंशियल विटामिन और न्यूट्रिएंट्स के वजह से। टाइप की बात करें तो न्यूट्रिएंट्स को टोटल चार भागों में बांटा गया है, जैसे इसमें होती है first protein deficiency, malnutrition, vitamin deficiency और fat deficiency. Deficiency of vitamins क्या होती है? तो फ्रेंड्स विटामिन्स जो है वो एक डिफाइन किया गया ऑर्गेनिक कंपाउंड है और वो प्रेजेंट होती है न्यूट्रिशनल फूड में। ये रिक्वायर होती है इसका नॉर्मल ग्रोथ या फिर मेंटेनेंस गुड हेल्थ के लिए, और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है विटामिन्स। और इसकी डिफिशियंसी से क्या होती है, various problem and condition cause हो सकती है। जैसे आपने पढ़ा होगा कि विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी डिजीज होती है, विटामिन डी की कमी से ये हमारे बोन कमज़ोर हो जाते हैं। विटामिन कैल्शियम की मिनरल्स की बात करें तो मिनरल्स में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालती है। विटामिन सी की वजह से हमारे हेयर फॉल होते हैं, इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाती है, हमारे बॉडी का जो डिफेंस पार्ट है वो कमज़ोर हो जाता है, आंखों की रोशनी चले जाती है। तो इस तरीके से बहुत सारा कंडीशन है जो कि इसके डिफिशियंसी से कॉज होते हैं। अभी ये कुछ विटामिन्स के लिस्ट है जो कि अफेक्ट डालती है, उसे डिफाइन किया गया है, जैसे vitamin B one, B two, B two, B four किस तरीके से अफेक्ट डालती है, ये है उसके सोर्स। एक विटामिन दो तरीके की होती है, फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल। फैट सोल्यूबल में आता है विटामिन ए डी के जो कि अफेक्ट भी डालती है इसके। बात करें मेल न्यूट्रिशन और इसके प्रिवेंशन की, तो मेल न्यूट्रिशन एक deficiency of food and nutrition है। किसी भी बच्चे में फूड और न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी होती है तो उसकी वजह से मेल न्यूट्रिशन हो जाती है। और जब भी मेल न्यूट्रिशन होगी तो क्या होगी, लैक ऑफ एसेंशियल विटामिन्स के वजह से भी होती है, मिनरल्स के भी वजह से। तो हमारे नॉर्मली तो सबसे पहले हेल्दी ग्रोथ नहीं हो पाएगी उस फीटस की या फिर उस पर्सन की, और वो उसका इम्यूनिटी भी काफ़ी कमज़ोर हो जाएगा। और इन्वॉल्व इसमें मेल न्यूट्रिशन की बात करें तो इसमें इन्वॉल्व होती है कैलोरीज की कमी होने की वजह से होती है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स और विटामिन्स की कमी की वजह से ही ये मेल न्यूट्रिशन डिजीज होता है। ये दो टाइप की है, इसमें फर्स्ट आता है अंडर न्यूट्रिशन और सेकंड आता है ओवर न्यूट्रिशन। तो अंडर न्यूट्रिशन मेल न्यूट्रिशन जो है इसमें इंटेक्स इनसफिशियंट फूड, जो कि बच्चा को फूड नहीं मिल पाता, तो इसमें बच्चे जो डिजीज होती है वो क्वाशियोरकोर बोलते हैं। इसमें बच्चा क्या होगा, दुबला पतला होगा, उसके चेस्ट के हड्डी दिखाई देंगे, उसके खोपड़ी का मतलब शेप पता चलेगा कि किस तरह का सा उसका स्केल बोन है, आँख धसे होना, आगे का पोर्शन जैसे माउथ हो या नोज हो वो निकला होना, एकदम कौवे की तरह सूखा हो जाना। ओवर न्यूट्रिशन, इसमें बच्चा फूल जाता है, over eating and excessive food consumption की वजह से क्या होगा, अन एक्सेस हेल्दी हो जाता है बच्चा।
ये सारे उसके डिजीज है। कॉज करें तो कॉज ऑफ मैल न्यूट्रिशन करें तो इमीडिएट कॉज, जो कि इमीडिएट कॉज इसे दो भागों में डिफाइन किया गया, बेसिक कॉज, बेसिक कॉज में आती है कल्चरल। इमीडिएट कॉज की बात करें तो reduce dietary consumption, altered necessities, decrease absorption of micronutrients and macronutrients के वजह से होती है। और बेसिक कॉज में होती है कल्चरल, कई सारे कल्चरल में होती है कि हाँ बच्चा को मतलब उस को देना ही नहीं है, जैसे वेज दो सिर्फ नॉन वेज नहीं दो। कई कल्चर में होती है कि फास्टिंग बहुत सा ज़्यादा करवाया जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें अफेक्ट करती है न्यूट्रिएंट्स पे, बच्चे की ग्रोथ पे। रिलीजियस, रिलीजियस भी धार्मिक काफ़ी ज़्यादा अफेक्टेड होती है माल न्यूट्रिशन। और social सिम्टम, हमारे सामाजिक सिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट डालती है माल न्यूट्रिशन पे। सिम्टम इसके लक्षण की बात करें तो उसमें लो एनर्जी होगा, जब मत बच्चा फुल्ली डेवलप नहीं है तो क्या होगा, एनर्जी कम होगा, वेट उसका कम होगा, कन्फ्यूजन उससे ज़्यादा होगी, थकान ज़्यादा होगी, स्किन उसका ड्राइनेस रहेगा, डिप्रेशन में रहेगा, ठीक ना। उसके और अगर कोई घाव हो जाती है तो लॉन्गर हीलिंग, उसको हील होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगती है। ये सारे उसके सिम्टम हो गए। अब आते हैं प्रिवेंशन, हम माल न्यूट्रिशन को प्रिवेंट कैसे करें, तो उसे प्रिवेंट करने के लिए सबसे पहले तो हमें एडिक्वेट डाइट लेना होगा, ब्रिटल नेल हमें नाखून समय समय पे काटनी होगी, promotion of family planning, inclusion of all nutrients diet, weakness breathing, ये सारे उसके प्रिवेंशन हो गए। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। Thanks for watching my video. Thank you.